हेलो एवरीवन, आप सभी को मैं नमस्कार। मैं विश्वजीत सिंह आप सभी का the E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आपके न्यू क्लासेस के बारे में, न्यू सेशन के बारे में कि ये कब से स्टार्ट होने वाला है। एक तरह से ये पूरा एकेडमिक कैलेंडर है, ठीक है, जो UGC के द्वारा रिलीज़ किया गया है। और आज का जो वीडियो बेस्ड होने वाला है वो द प्रिंट डिजिटल न्यूज़पेपर के बेस्ड पे हम बात करने वाले हैं। द प्रिंट ने इस न्यूज़ को कवर किया है, ठीक है, तो उसी के बेस पे आज हम पूरा टॉपिक डिस्कस करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो जानना हर एक सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो एकेडमिक कैलेंडर होता क्या है, तो एक पूरा ईयर का सेशन, मतलब टाइमिंग कि कब क्या चीज़ कैसे कैसे होने वाला है एक ईयर के अंदर में, उसको लेकर हम उसको हम एकेडमिक कैलेंडर कहते हैं कि इस टाइम पे आपका एग्ज़ाम होगा, इस टाइम पे आपका रिजल्ट निकलेगा, इस टाइम पे आपका टेस्ट होगा। ये पूरा जो है एकेडमिक कैलेंडर के नाम से जाना जाता है। आगे हम बात करें कि न्यू एकेडमिक कैलेंडर में क्या है, तो जो ft year के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अभी तो रिजल्ट निकलने का कोई उन्होंने घोषणा नहीं करी है कि कब तक निकलेगा, एंड ऑफ द अक्टूबर कहा जा रहा है रिजल्ट निकल सकता है, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि जो ft year के स्टूडेंट्स होंगे वो नवंबर से अपनी क्लासेस स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। नवंबर में उनकी जो मतलब, अ, रेगुलर क्लासेस होती थी, जैसे भी जो भी है, जो भी कॉलेज में जो पढ़ रहा है, चाहे वो SOL में हो, चाहे NCWEB में हो, चाहे वो रेगुलर में हो, कहीं भी जो बच्चा पढ़ रहा है उसी के बेस पे उसकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। जैसे sol वाले बच्चों की संडे संडे क्लासेस हुआ करती थी, तो वो नवंबर से उनकी संडे की क्लासेस स्टार्ट हो सकती हैं। आगे हम बात करेंगे संडे में भी क्या ऑप्शंस दी गई हैं, कैसे होंगी क्लासेस, वो भी। अब हम बात करते हैं कि नवंबर से क्लासेस स्टार्ट हो सकती हैं। तो नवंबर में दोस्तों आपको पता होगा विंटर ब्रेक होता था, ठीक है, और आने वाले समय में समर ब्रेक भी मिलता था बच्चों को, ठीक है। रेगुलर वाले स्टूडेंट्स को स्पेशली मिलता था, 7 दिन, 10 दिन, 15 दिन का विंटर और समर ब्रेक होता था। पर अभी इस बार जो है समर और विंटर ब्रेक को हटा दिया गया है सेशन में से, क्योंकि टाइम कम है। अब अगर अभी स्टार्ट नहीं करते हैं तो बच्चों का एक साल बुरी तरह से बर्बाद हो जाएगा, फिर अगले साल जाएगा बच्चों का टल जाएगा एक साल, ठीक है, जिसके कारण से कॉलेज क्या कर रहे हैं कि अभी नवंबर से आपका सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब नवंबर से स्टार्ट होगा तो मतलब एंड ऑफ द अक्टूबर तक या मिडल ऑफ द अक्टूबर तक आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपका स्टार्ट होगा। अब अगर हम ये बात करें, इससे पहले वाला जो UGC का, अ, कैलेंडर आया हुआ था, एकेडमिक कैलेंडर आया हुआ था UGC का, तो एकेडमिक कैलेंडर के अंदर में क्या कहा गया था UGC के पहले वाले एकेडमिक कैलेंडर में कि आपका सितंबर से, ठीक है, सितंबर से जो भी ये मंथ चल रहा है, सितंबर से आपका, अ, न्यू सेशन स्टार्ट हो जाएगा। पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि हमारा कोरोना के केसेस किस स्पीड से बढ़ रहा है, और ठीक है वो एकदम हाई के लेवल पे आ गया, वापस से पीक लेवल पे दिल्ली के अंदर में स्पेशली बढ़ रहा है, ठीक है। तो उसके कारण से ये क्या डिसीजन क्या लिया गया UGC के द्वारा, नया गाइडलाइंस तय की गई और उसके बाद ये डिसीजन लिया गया कि जो एकेडमिक सेशन है, नया एकेडमिक सेशन, वो हम नवंबर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अक्टूबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद हम एकेडमिक सेशन स्टार्ट करेंगे। और जो इसका एडमिशन की टाइमिंग होगी वो तीस नवंबर लास्ट हो सकती है, ठीक है, हो सकती है, अभी कंफर्म नहीं है, बट जो एक संभावनाएं जताई जा रही हैं तीस नवंबर तक एडमिशन का लास्ट डेट रहेगा। और अगर मान लो कोई बच्चे ने एडमिशन ले लिया और उसको कैंसिल करवाना है, ठीक है, तो वो कैंसिल करवा सकता है। जैसे कोई बच्चा माइग्रेंट हो रहा है, यहाँ से जा रहा है कहीं और कहीं जा रहा है, ठीक है, दिल्ली में है और उसको कहीं और एडमिशन मिल गया तो कहीं और पलायन हो रहा है, ठीक है, या फिर किसी को नहीं पढ़ने का दिल है, उसको नेक्स्ट ईयर से ज्वाइन करने का दिल है, तो वो क्या कर सकता है, अगर एडमिशन कैंसिल करवाता है तो उसकी पूरी फ़ी विदाउट मतलब कैंसिलेशन चार्ज के उसको पूरी फ़ी रिटर्न हो जाएगी। ये भी इस बार ऑप्शन दिया गया है। और ये ऑप्शन देने का रीज़न क्या था दोस्तों कि बहुत सारे बच्चे क्या हैं, इकोनॉमिकली भी बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, और अगर इस तरह का स्टेप नहीं उठाती है कॉलेज तो एक मतलब बच्चों के ऊपर भी बुरा असर पड़ेगा कि पैसे कहाँ से मैनेज करिए सारी चीज़ें। तो जिसके कारण से ये कहा गया कि कॉलेज क्या करेगी, पूरी फ़ी रिफ़ंड कर देगी बिना कैंसिलेशन चार्ज के। पहले क्या होता था कि कई बार बच्चों की फ़ीस फंस जाती थी तो वो फंसी रह गई, रिफ़ंड भी नहीं मिलता था, और कई जगह पर रिफ़ंड मिलता भी था तो उन्हें कैंसिलेशन चार्ज पे करना पड़ता था। पर यहाँ पे ये ऑप्शन दिया गया है कि अगर तीस नवंबर से पहले कोई भी तीस दिन के अंदर में पहले का अगर कोई भी एडमिशन अपना वापस लेता है तो उसे रिफ़ंड हो जाएगा। तो यहाँ पे एंड ऑफ द वीडियो ये समझ में आता है दोस्तों कि तीस मतलब नवंबर से आपका सेशन स्टार्ट हो सकता है, क्लासेस भी स्टार्ट हो सकती हैं। क्लासेस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे क्लासेस के मोड रखे गए हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन, ठीक है। ज़्यादातर चांसेस ये हो सकता है दोस्तों कि जब आप क्लासेस स्टार्ट हो, एडमिशन लो, तो आपको यूज़र आईडी पासवर्ड जैसा कुछ मिल सके या कुछ और, जहाँ पर आप ऑनलाइन क्लासेस ही आपको लेनी पड़ेंगी शुरुआत में, या फिर अगर आपका वहाँ जिस स्टेट में भी आप रहते हो या जिस कॉलेज से भी पढ़ रहे हो, अगर वहाँ का नॉर्मल माहौल है, ठीक है, उधर केसेस कम है, तो हो सकता है कि आपके कॉलेजेस में भी एंट्री दी जा सके और अच्छे से आपको ट्रीट किया जाए, ठीक है, आपकी क्लासेस वो टाइम टू टाइम दी जाए, ये सारी चीज़ें भी हो सकती हैं। तो अभी दो तरह के ऑप्शंस रखी गई हैं क्लास में भी, ऑनलाइन और ऑफलाइन, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। बस यहाँ पे मेन चीज़ ये है कि आपका ft year का जो क्लासेस है या फाइनल जो फ्रेश स्टूडेंट्स की बैच है वो नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ऑल द बेस्ट. अगर आप ft year में हो या फिर जाने मतलब आप जाने वाले हो तो ऑल द बेस्ट, और सही से पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, ठीक है। और जो भी रिजल्ट है ft year, final year और सेकेंड ईयर का, वो एंड ऑफ द अक्टूबर तक आ जाएगा, ठीक है। तो डोंट वेरी और अपना आगे की तैयारी करते रहें। All the best, bye bye.